सब्सक्राइब करें इसके टॉक चैनल को न्यू न्यू टेक वीडियो दिखने के लिए एपल ने WWDC 2018 में अपना आइफोन का न्यू ऑपरेटिंग सिस्टम iOS 12 लाउंच किया इसमें आपको कई सारी नवी चीज़े दिखने मिलती है 40% faster app launch, 50% faster keyboard display, 70% faster camera launch by slide इसमें आपको दिखने मिलता है एक फाइल्स का नावा फॉर्मेट USDZ इसमें आप बिना किसी क्वालिटी लॉस के 3D ग्राफिक्स और एनिमेशन की फाइल्स तक शेयर कर सकते हैं इसमें आपको यह आकिन में बहुसा इंप्रूमेंट मिलती है इंप्रूब फेस ट्रेकिंग, डियलिस्टिक रेंडरिंग, 3D अबजेक्ट डिटेक्शन और भी कई सारी चीज़े दिखने मिलती है डियल टाइम में आप अपने फ्रेंज के साथ गेम्स खेल सकते हैं या शेयर कर सकते हैं अपना एक्स्प्रियंस इसके अलाव आपको मिलता है एप ब्लॉकिंग का सिश्टम, आप कौन सा एप कितनी देर यूज करें उस आप वो अपना टाइम इसमें डिसाइड कर सकते हैं उसके अलाव आपको देखने मिलता है न्यू एन इमोजीज अपने न्यू न्यू 3D फेस बनाने के लिए आपको फेस्टाइम में आप ग्रूप को लिंग मिलती है 32 पीपल तक अप 32 लोगों के साथ साथ में आप ग्रूप को लिंग कर पाएंग अब आपको एपल कार प्ले में देखने मिलेगा गूगल मैप्स का सपोर्ट जो एक बहुत अच्छी बात है नेविगेशन में यह बहुत काम हैगा अपल ने अपना मेक ओस का भी न्यूज ऑपरेटिंग सिस्टम लाउंच किया मोहावे इसमें आपको मोस्ट ओटेट फीचर देखने मिलता है एपल का डार्क मूड जिसमें आप रात को अलाम से अपना लेप्टॉप चला पाएंगे इसमें आपको मिलता है डेक्स्टॉप अपने सारे आइकन जैक्स्टॉप पे बेटा तरीके से अरेंच कर पाएंगे आपको देखने मिलता है एक इंप्रूड कुइक एक्शन और एक इंप्रूड कुइक लुक एपल के ओएस में इसमें आपको मिलता है इंप्रूड गैलरी व्यू जिसके जैसे आप अपना पार तो आपको मुटिवेत्た रखने के लिए को एक्सेस करने की लिएहिए उसमें पेपो फीचर मिलता है वाकी डो़्य जैसे प्लो मांगे अपनेपल की आपको लोग मिलता है क्या है उसके इसके साथ आपने लांच किया टीवी का नीव औरेंटिम जीसे मिलता है इसे कि इसमें आपको अब देखने मिलता है 4K HDR का support और यह freely upgradable है इसमें आपको देखने मिलेगा Dolby Atoms का support वो भी freely upgradable है अगर आपको वीडियो पसंद आया तो उसे like और अपने friends के दाश शेर कीजिए मेरे लिए कोई सवाल या suggestion हो तो से नीचे comment कीजिए और चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा